Hello everyone, this is Rajan. Well guys, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इस तरह की SIDEWAYS MARKET में आप किस तरीके से अपना ट्रेड प्लान कर सकते हो। जैसे ये बैंक निफ्टी का चार्ट है और ये पूरी तरह से साइडवेज है, तो इस तरह की मार्केट में आपको ट्रेड कैसे लेना है और कब तक बैठना है। देखो, एक जो डिफ़िकल्टी आती है बहुत सारे ट्रेडर्स की, एंट्री ले लेते हैं, ठीक है, एंट्री के बहुत सारे तरीके हैं, एंट्री ले लेते हैं, लेकिन कई बार होता है कि वो सोचते हैं कि मार्केट एक डायरेक्शन मूवमेंट दे जाएगी। जैसे कि कल का मार्केट था, अगर आप ये कल का मार्केट देखोगे यहाँ पे, ठीक है, ये कल का मार्केट है, यहाँ से लगभग ये छियालीस हज़ार चार सौ से ऊपर ये करीब आपको सैंतालीस हज़ार तक गया लगभग, तो एक डायरेक्शनल मूवमेंट था। तो इस तरह की मार्केट में जो है आप लंबे टाइम तक बैठ सकते हो, एक अच्छा प्रीमियम जो है आप कैप्चर कर सकते हो। लेकिन इस तरह की मार्केट में अगर आप लंबे टाइम तक बैठोगे ना, तो जो प्रीमियम आप रिसीव भी कर रहे होगे, यानी जो प्रीमियम या जो प्रॉफिट आपका बन रहा होगा वो वापस चला जाता है, खासतौर पर अगर एक्सपायरी का दिन हो। तो इस तरह की मार्केट में किस तरीके से ट्रेड करना है और कब एग्जिट करना है, देखो एंट्री के बहुत सारे तरीके हैं, इसमें भी कुछ तरीके बताऊंगा। एग्जिट कब करना है, कितनी देर में करना है वो भी मैं बताऊंगा, कितना परसेंट आपका प्रॉफिट बन जाता है तो आपका एग्जिट करना है वो बताऊंगा, ठीक है। तो पहले इन सारी चीज़ों को हटा देता हूँ और इसकी एक जगह अगर निफ्टी को देखोगे, निफ्टी को एक डायरेक्शन मूवमेंट नीचे की तरफ एक सेल साइड में, बैंक निफ्टी में बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि यहाँ पे एक सेलिंग आ जाएगी या फिर यहाँ पे एक सेलिंग आ जाएगी, लेकिन नहीं आई। क्यों नहीं आई वो भी हम समझेंगे, एक सिंपल तरीका, और इस चीज़ को आप अप्लाई कर सकते हो। पहले हम सारी चीज़ों को हटाते हैं। अब ये बैंक निफ्टी यहाँ की यहाँ से ओपनिंग है इसकी, ठीक है। देखो किसी को कुछ भी नहीं पता कि मार्केट जो है, अब जैसे कि मार्केट में बैंक निफ्टी में यहाँ से मॉर्निंग में सेलिंग आ गई, ठीक है, मॉर्निंग में सेलिंग आ गई, हमें नहीं पता सेलिंग आ गई, फिर ये बाइंग आ गई अचानक, इस पॉइंट से बाइंग आ गई, क्लोजिंग प्रीवियस क्लोजिंग से अचानक एक सपोर्ट ले लिया मार्केट ने, ठीक है। चलो इतना एक नॉर्मल हो गया कि मॉर्निंग में मार्केट ओपन हुई, प्रॉफिट बुकिंग वगैरह, और ये प्रीवियस क्लोजिंग से इसने सपोर्ट लिया। इस पॉइंट से सेलिंग क्यों आई ये किसी को नहीं पता, ठीक है। इस पॉइंट से लगभग सैंतालीस हज़ार तीन सौ पचास तीन सौ तीस के आसपास से सेलिंग ये क्यों आई नहीं पता हमें, ठीक है। मैक्सिमम रिटेलर्स को नहीं पता। इसके पीछे जो इन्वेस्टर होते हैं, जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं, बेसिकली उनका ये ट्रेड होता है, पंच होता है, इस वजह से मार्केट इस तरीके से ट्रेड करती है। तो हमें ये आइडिया नहीं लगता कि मार्केट इस तरीके से मूवमेंट करने वाली है, अदरवाइज हम यहीं पे बहुत सारी क्वांटिटी जो है सेल करते हैं, फिर पुट बाय कर और एक अच्छा प्रॉफिट बना लें, ठीक है। तो प्री डिटरमाइन करना काफ़ी हार्ड होता है। अभी आप मान के चलो करना क्या है आपको, जैसे मान लो ये एक पॉइंट दिखा, पहले ये एक पॉइंट दिखा मॉर्निंग में कि मार्केट ने यहाँ से सपोर्ट लिया, आप सिंपल उन चीज़ों को मार्क करते हुए चलो, जैसे मैंने यहाँ पे एक मार्क कर दिया, ठीक है। दूसरा मुझे दिख रहा है यहाँ पे मार्केट ऊपर गई, यहाँ से मार्क कर दिया, नीचे की तरफ सेलिंग आ गई। अभी नीचे सेलिंग आ गई। अब जो जैसे दूसरी चीज़ मैंने बताई कि कैसे पता करें कि आज जल्दी निकलना है किसी ट्रेड से या फिर लंबे टाइम तक बैठना है। जैसे अगर कल के दिन अगर आप ट्रेड में लंबे टाइम तक बैठते तो एक अच्छा प्रॉफिट बनता, आज अगर लंबे टाइम तक बैठते तो जो प्रॉफिट आ रहा होता वो भी चला जाता, ठीक है। तो इसका सिंपल तरीका है, इसके नीचे आपकी तीन लाइनों की एक सीपीआर दिख रही होगी। सीपीआर क्या होती है, ये एक इंडिकेटर होता है जो प्रीवियस डे के क्लोजिंग हाई लो के बेसिस पे आज के दिन मार्केट में अपने आप प्लॉट होता है, ऑटोमेटिक ये प्लॉट होता है। अब इसका जो रेंज है, अगर ये ज़्यादा है, ये आपको देख के पता चल जाता है, फिर भी अगर मैं बता दूँ तो पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास है, यानी पॉइंट थ्री से अगर ज़्यादा हो, यहाँ पे देखोगे तो बहुत ही नैरो है और ये मार्केट ट्रेंडिंग है, पॉइंट थ्री से ज़्यादा हो, ये कितना है ये भी चेक कर लेते हैं, ये हमारा है लगभग पॉइंट वन फाइव परसेंट, ठीक है। तो अगर point three percent, point three percent ये कितना है, पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास, पॉइंट फोर एट परसेंट है, तो पॉइंट थ्री परसेंट से ज़्यादा हो अगर सी पी आर चौड़ी हो तो मार्केट को उसको ब्रेक करने में दिक्कत होती है। क्यों दिक्कत होती है? अगर नीचे से भी मार्केट आ रही होगी ना तो बहुत ही रेयर चांस है कि वो उसको ब्रेक करके चली जाए, अदरवाइज मार्केट यहीं से रेजिस्टेंस लेगी, बार बार रेजिस्टेंस लेगी एंड वहीं से नीचे की तरफ आ सकती है। अगर मार्केट इसके ऊपर है तो बार बार ब्रेक करने की कोशिश करेगी, लेकिन वो ब्रेक नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि इसका जो रेंज है ये एज ए सपोर्ट काम करता है और ये जितना चौड़ा होगा वो उतना ही तगड़ा सपोर्ट होगा। आप इसको एक दीवार के एग्जाम्पल के से समझ सकते हो कि ये दीवार जो है बहुत मोटी है तो इसको तोड़ना बहुत ही मुश्किल है, तो मार्केट इसके पास आएगी, यहाँ से सपोर्ट लेके चली जाएगी। तो पहली चीज़ तो ये आपको ध्यान रखना है, अगर किसी दिन सी पी आर का रेंज ज़्यादा चौड़ा है और मार्केट उसके आसपास आ रही है, जैसे अब यहाँ पे मॉर्निंग में बड़ी कैंडल बनी, यहाँ बड़ी कैंडल बनी, बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे यहाँ से मार्केट इस तरीके से कुछ जाएगी, यहाँ पे लोगों ने सेल किया होगा, मार्केट अगर यहाँ से सपोर्ट लेगी। तो पहली चीज़ तो ये ध्यान रखना है कि जिस दिन मार्केट का ये जो सी पी आर का जो रेंज है अगर पॉइंट थ्री परसेंट से ज़्यादा है तो आपका टारगेट जो होना चाहिए पॉइंट टू फाइव से पॉइंट थ्री परसेंट तक का होना चाहिए। अब ये पॉइंट थ्री परसेंट कितना होता है, लगभग एक सौ तीस, एक सौ बीस पॉइंट या एक सौ पॉइंट से एक सौ बीस पॉइंट का बैंक निफ्टी में। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल भी दिखाऊंगा कहाँ पे ये टारगेट किस तरीके से आपकी एंट्री एंड एग्जिट बनी। अब जैसे कि यहाँ पे देखोगे, एक सेकेंड, अब जैसे देखोगे मान लो मार्केट यहाँ से नीचे है, अब यहाँ पे मार्केट क्या कर रही है, यहाँ पे ये वाले लेवल पे अगर आप देखोगे ना, यहाँ पे market multiple time resistance face कर रही है। यहाँ पे देखो नीचे तो आपको पता है कि मैं बहुत तगड़ा सपोर्ट है, नीचे मार्केट नहीं जा सकती, लेकिन क्या ऊपर के लिए डायरेक्ट ट्रेड ले सकते हो? नहीं, किसी को नहीं पता, मार्केट हो सकती है साइडवेज रह जाए। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे जो रेंज बना रही है मार्केट इसको मार्क करो, ब्रेकआउट बनता है वहाँ पे ट्रेड करो, ठीक है। या फिर देखो यहाँ पे हमने एक लेवल और ड्रॉ कर रखा था, तो इसका ब्रेकआउट होने पे ध्यान रखो, ये वाला, ये वाला रेंज ब्रेकआउट होता है तो यहाँ से फिर point three five, point two five या पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास का टारगेट आप रखो एंट्री के बाद। जैसे मान लो यहाँ से अगर मैं पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास रखता हूँ, लगभग एक सौ चालीस पॉइंट का होता है, और ये हमारा यहाँ पे आता है, यहाँ पे, यहाँ पे आता है, मार्केट थोड़ा सा ऊपर गई एंड then वहाँ से रिवर्स हो गई। आपको नहीं मिलेगा, इससे बड़ा टारगेट नहीं मिलेगा, बहुत ही रेयर चांस है कि मार्केट आपको इससे बड़ा टारगेट दे, पॉइंट थ्री परसेंट से ज़्यादा का टारगेट दे, यानी एक सौ चालीस, एक सौ तीस पॉइंट से ज़्यादा। जिस दिन मार्केट साइडवेज हो, जिस दिन मार्केट ट्रेंडिंग हो, ट्रेंडिंग मतलब कि अगर सी पी आर का रेंज कम है उस दिन आप जो है अपने जो टारगेट है वो बड़ा रख सकते हो, ठीक है। कई बार होता है ना कि हम कब निकले, किस दिन बैठे, कई बार होता है हम जल्दी निकलते हैं मार्केट और तगड़ा मूवमेंट कर जाती है, कई बार होता है हम बैठे रह जाते हैं मार्केट वहाँ से रिवर्स हो जाती है।
ठीक है। अब मान लो एक एंट्री हमारी यहाँ पे बनी उसी के बेसिस पे, अब यहाँ से ऊपर की तरफ मार्केट जा रही है, बहुत सारे लोगों का बुलिश क्या, हम जैसे हमारा एक टारगेट फिक्स था, हमने यहाँ पे निकल गए, ठीक है। मान लो री एंट्री करनी, इस तरह की मार्केट में आप स्कैल्पिंग कर सकते हो। स्कैल्पिंग के लिए आप छोटे छोटे ट्रेड ले सकते हो। दूसरा ट्रेड कैसे बन सकता है, अब यहाँ से मार्केट जो ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रही है, यहाँ से मार्केट ये ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रही है, आप यहाँ पे कहीं एग्जिट कर गए। अब मार्केट में एक यहाँ पे एक सेल आया, एक यहाँ पे ये सेल आया या प्रॉफिट बुकिंग आई, जो भी समझो आप इसको, ठीक है। यहाँ से वापस मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करी। अब एक हाई ये बनाया मार्केट ने, एक लो बन ये बनाया, मार्केट रिवर्स आ गई, इस हाई को क्रॉस नहीं किया, मार्केट यहाँ से रिवर्स आ गई। आप साइकोलॉजी को समझो प्राइस एक्शन के, और ये वाला ब्रेक हो गया, ये ब्रेक हो गया, एक हाई ये बना, एक लो ये बना, मार्केट हाई को क्रॉस नहीं कर पाई, मार्केट लो को क्रॉस कर दी। इसका मतलब मार्केट में वीकनेस है, मार्केट में सेलर्स हावी हैं। तो अब इसके बेसिस पर आप एंट्री ले सकते हो यहाँ पे, लेकिन उसको कंफर्म करने के लिए आप क्या कर सकते हो, एक दूसरी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, सिंपल ट्रेंडिंग ट्रेंड लाइन। किस तरीके से मार्केट इस तरीके से सीढ़ियों की तरफ ऊपर चढ़ के जा रही थी, आप यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ करो और अपना टारगेट कितना रखना है, सेम वही, बेशक मार्केट जितना भी नीचे चल जाए कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट थ्री, पॉइंट थ्री के आसपास ये आपका टारगेट दिख रहा है आपको, बिल्कुल ये जो ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनी है, ये वाली ग्रीन कैंडल, अगर मान लो आप एग्जिट नहीं करते पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास, तो जो भी प्रीमियम आपका आ रहा था वो प्रीमियम वापस रिवर्स हो जाता। आप, आपने देखा होगा कि एक्सपायरी के दिन लास्ट टाइम पे मान लो मार्केट आपके फेवर में जाती है तो प्रीमियम जो ऑप्शन जो इस तरीके से बढ़ता है, लेकिन अगर वो रिवर्स होता है तो बहुत तेज़ी से वापस नीचे भी आता है। तो पॉइंट थ्री से पॉइंट टू फाइव परसेंट तक का टारगेट जो है इस तरह की मार्केट में जनरली देखने को मिलता है। अब कितने ट्रेड बने हमारे मॉर्निंग में, देखो इस, इस चीज़ को ना, अगर आप सोचोगे यहाँ पे मैं सेल करूँ यहाँ पे बाय करूँ, नहीं होगा, कभी नहीं होगा। इस चक्कर में आप बहुत सारा लॉस कर बैठोगे। इस तरह की मार्केट में कोशिश करो छोटे ट्रेड, जैसे मैंने बताया परसेंटेज वाइज, वो आप कैप्चर करने की कोशिश करो। और मार्केट ने अगर कोई इंपॉर्टेंट लेवल बना रखा है उन लेवल्स को आप ध्यान रखो, उसके बेसिस पे आप ट्रेड लेने का प्लान करो। हाँ, अगर मार्केट में जो रेंज है, जैसे कि ये निफ्टी का था, ठीक है, निफ्टी में अगर आप देखोगे तो ये रेंज कितना है हमारा, सीपीआर का रेंज है पॉइंट टू परसेंट, ठीक है। मार्केट में एक डायरेक्शन मूवमेंट मिल सकता है और मार्केट में जो भी इंपॉर्टेंट लेवल है, देखो ये लाइनें ड्रॉ रहती हैं कई बार चार्ट पे, जो भी टारगेट है आपको उसको कैप्चर करने की कोशिश करो। इसमें आप एक अच्छा टारगेट ले सकते हो, यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बेसिस पे एक अच्छा टारगेट आपको मिल सकता है, परसेंटेज बाई पॉइंट फाइव परसेंट तक का भी मूवमेंट आप इसमें आराम से कैच कैप्चर कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ से पॉइंट फाइव तक के देखें तो लगभग यहाँ तक आता है, ठीक है, पॉइंट फाइव तक। तो इस तरीके से आप अपना ट्रेडिंग प्लान करो। देखो अगर आप रेंडमली कहीं भी ट्रेड लेते हो तो डेफिनेटली आप मार्केट में जो गैम्बलिंग कर रहे हो, गैम्बलिंग मत करो, आप प्राइस एक्शन को समझो और पेशेंस के साथ ट्रेड लो। फिर भी कोई डाउट रहता है डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कर सकते हो। So okay guys, we will meet in next video, till then good bye, thanks for watching guys.